To stay updated, subscribe to T J Academy.
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो आज जो टॉपिक हम डिस्कस करने जा रहे हैं वो है हमारे पास utility. अच्छा, utility है क्या? Utility is nothing but power of satisfaction. इसको और आसान अल्फाज में आप satisfaction भी कह सकते हैं। तो utility is nothing but satisfaction. दो तरह की यूटिलिटीज़ हैं। अच्छा, ये utility की दो अप्रोचेज़ हम दूसरे lecture में देख चुके हैं, जिसमें आपके पास हम डिस्कस कर चुके हैं कि ordinal approach और cardinal approach. ठीक है, तो आज हम अभी जो हम टॉपिक डिस्कस करने जा रहे हैं वो है satisfaction, और दो तरह की टाइप्स हैं utility की, total utility and marginal utility. इनमें क्या डिफरेंस है? अच्छा देखें, फॉर एग्जांपल किसी भी चीज़ से utility या satisfaction उसी वक्त हासिल होगी जब आप वो चीज़ कंज्यूम करेंगे, जब आप अपनी अपनी नीड फुलफिल करेंगे या वांट्स फुलफिल करेंगे। जब भी आपकी नीड या वांट फुलफिल होगी उसका नतीजा ये निकलेगा, उसका रिजल्ट ये होगा कि आप क्या होंगे, आप satisfaction फील करेंगे, आपको satisfaction हासिल होगी, हम कह सकेंगे आपको utility हासिल हुई है। तो अगर आप total utility की बात करें तो बात जब भी utility की करेंगे वो अल्टीमेट रिजल्ट आएगा कंजम्पशन पे, कुछ ना कुछ कंज्यूम किया होगा, कोई ना कोई नीड या वांट फुलफिल हुई होगी। जब नीड या वांट फुलफिल होगी तो आप सेटिस्फाई होंगे, आपको utility हासिल होगी। अच्छा, अब यहाँ पर हम एज्यूम करते हैं कोई भी एक प्रोडक्ट है, कोल्ड ड्रिंक ले लेते हैं। अच्छा, अभी आप उसके जीरो यूनिट कंज्यूम किए, जब यूनिट ही जीरो कंज्यूम किए हैं तो total यानी satisfaction भी जीरो होगी, कोई नहीं है। अब मैंने इसका वन यूनिट कंज्यूम कर लिया, जब वन यूनिट कंज्यूम किया तो कोई ना कोई मुझे utility हासिल हुई होगी। मैं एज्यूम करता हूं कि मुझे टेन यूनिट्स की utility मिली। अब मैं इसको टेन यूनिट क्या क्यों कह रहा हूं, ये डिस्कशन मौजूद है ordinal और cardinal में, तो यहाँ तो हम सिर्फ इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए नंबर्स इस्तेमाल कर रहे हैं कि अगर वन यूनिट कंज्यूम किया तो मुझे इससे टेन यूनिट्स की क्या हासिल हुई, utility हासिल हुई। जी ओके। अच्छा, अब marginal कैसे कहते हैं? याद रखिएगा marginal कहते हैं चेंज को। लेकिन जब पहले कोई utility नहीं थी तो total भी नहीं थी और marginal भी नहीं थी। अब अगर मैं आपसे ये डिस्कस करूं कि अगर वन यूनिट कंज्यूम होने के बाद utility में चेंज कितना आया, तो जीरो से वैल्यू टेन हो गई, तो उसका मतलब चेंज कितना आया, चेंज भी टेन का ही आया, तो आपने कह दिया marginal utility टेन है, क्योंकि marginal utility means change in utility. Zero से टेन हुई तो इसका मतलब ये utility भी क्या है, टेन है, marginal utility टेन आ गई आपके पास। ओके, अब जब मैंने सेकेंड यूनिट कंज्यूम कर लिया, total कितने हो गए, टू यूनिट्स। अब total utility क्या होगा, satisfaction फ्रॉम वन यूनिट्स और satisfaction सेकंड यूनिट, दोनों यूनिट की utility जब मैं ऐड करूंगा तो मेरे पास total utility आ जाएगी। हम एज्यूम करते हैं सेकंड यूनिट से utility मिली है एट यूनिट्स की, तो टेन और वो एट, total टू यूनिट से मिलके हो गई एटीन।
ये total utility आ गई। लेकिन अगर मैं बोलूं कि जो मैंने एडिशनल यूनिट जो कंज्यूम किया है सेकंड, इससे utility में चेंज कितना आया, तो टेन से एटीन हुआ ना, तो टेन से एटीन होने का मतलब है eight, this is the marginal utility, यानी चेंज इन utility. टेन से एटीन तो चेंज आया एट का। इस तरह अगर थर्ड यूनिट कंज्यूम कर लेता हूँ तो total utility आपके पास हो गई, total यूनिट्स आपके पास हो गए थ्री, थ्री से जो total utility मिली है आपको वो मिल रही है ट्वेंटी फोर। लेकिन अगर मैं आपसे पूछूं कि marginal utility कितनी है थ्री के बाद, marginal utility कितनी है थ्री के बाद, तो आप बोलेंगे चेंज कितना आया, चेंज आया सिक्स का, तो ये आपके पास marginal utility है। तो आप देखें गौर से, ये भी marginal utility की वैल्यू है उस वक्त जब आप वन यूनिट कंज्यूम कर रहे थे, लेकिन जब हमने टू यूनिट्स कंज्यूम कर ली तो total utility की हो गई, marginal utility की हो गई। अब टू के बाद अब आप इसको marginal नहीं कहेंगे, ये उस वक्त marginal था जब utility वन यूनिट थी आपके पास कंजम्पशन। अब टू यूनिट की कंजम्पशन हो गई, total utility एटीन और चेंज कितना आया एट का आया, ये marginal utility है। इस तरीके से अगर आप थ्री यूनिट्स कंज्यूम कर लें, उसके बाद आप देखें तो अब total utility ट्वेंटी फोर है। अब ये भी marginal नहीं कहलाएगी, ये भी marginal, अब marginal ये कहलाएगी क्योंकि चेंज आपके पास ये आया थर्ड यूनिट से। तो याद रखिएगा total utility क्या है कि जितनी भी यूनिट्स आप कंज्यूम करते चले जा रहे हैं, हर यूनिट से जो भी satisfaction आपको मिल रही है वो आप सम अप करते चले जाएं, ऐड करते चले जाएं। तो जो ऐड करते चले जाएंगे ये आपके पास बनती चली जाएगी क्या, total utility. लेकिन हर एडिशनल यूनिट जो आप कंज्यूम कर रहे हैं उसके बाद utility में कोई ना कोई चेंज आ रहा है, जैसे जीरो से टेन हुआ तो टेन, सेकेंड यूनिट हो गया तो टेन से एटीन हुआ तो यानी एट, थर्ड यूनिट आया तो total थ्री यूनिट्स हो गए तो एटीन से ट्वेंटी फोर यानी सिक्स, यानी जो चेंज आया सिक्स। तो याद रखिएगा जितने भी यूनिट आप कंज्यूम करते चले जाएंगे, हर कंजम्पशन के बाद utility में जो चेंज आ रहा है, utility में जो चेंज आ रहा है, वो जो चेंज है वो आपके पास क्या कहलाएगा, marginal utility. बस एक बात फिर आप जहन में जरूर रखें कि जब total थ्री यूनिट्स हो गए तो अब ये marginal नहीं कहलाएगा। ये marginal उस वक्त था जब total यूनिट वन थे, ये marginal उस वक्त था जब total यूनिट टू थे। अभी अगर आपसे पूछा जाए कि marginal utility क्या है तो आप बोलेंगे सिक्स यूनिट, क्योंकि आपने आखिरी बार थ्री यूनिट्स कंज्यूम कर चुके हैं। तो जो थर्ड के बाद चेंज आया था वो आपके पास क्या कहलाएगा, marginal utility कहलाएगा। तो I hope ये total utility और marginal utility का कॉन्सेप्ट बहुत आसान है, तो समझ में आया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो उसको लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें।